चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसे आप जो है BPL certificate के लिए online अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या उसके लिए प्रोसीजर है, क्या फॉर्मेलिटीज़ है, क्या डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार करने होंगे, वो सारी डिटेल आपको यहाँ पे मिलेगी। आपको कहीं भी ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप यहीं से अपने जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करें और यहीं से ही जो है अपने घर बैठे ही डाउनलोड कर सकते हैं अपना सर्टिफिकेट। तो उसके लिए क्या फॉर्मेलिटी है, क्या प्रोसीजर है, जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल करें, ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले जैसे ही हम नई वीडियो अपलोड करते हैं। तो चलिए जानते हैं क्या है प्रोसेस और क्या है स्टेप्स। तो सबसे पहले आपको एड्रेस पता होना चाहिए, वेबसाइट एड्रेस जहां से हमने जो है अप्लाई करना है, जो गवर्नमेंट वेबसाइट है जो है e district dot H P dot G O V dot in. ये आप यहाँ पे यहाँ से नोट कर सकते हैं। इसके अलावा मैं ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। वहाँ पे जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे आप डायरेक्ट जो है इस पेज पे विजिट करेंगे। तो जैसे आप इस पेज पे विजिट करते हैं आपके पास यहाँ पे सारी जो इनकी सर्विसेज है online वो आपको यहाँ पे नज़र आएंगी। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं BPL certificate की, तो ये यहाँ पे आपको नज़र आएगा BPL certificate. तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक क्लिक करने के बाद आपके पास जो पेज खुलेगा वो कुछ इस तरीके का होगा। डिस्क्रिप्शन है, this service aim to provide below poverty line certificate to the eligible application applicant. BPL certificate is valid for six months as per the information of rural development department. तो छः महीने के लिए इसकी वैलिडिटी है और इसको जो आपने तैयार करना है उसके लिए आपके पास जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है यहाँ पे तो not required है, बाकी आपको अंदर मैं बता दूंगा क्या क्या जब हम इसमें लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद how to apply, तो आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल करना है, सबमिट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद you will be redirected to payment window. तो यहाँ पे पेमेंट के लिए इन्होंने कोई भी पेमेंट जो है वो मेंशन नहीं की है। जो एप्लीकेंट गवर्नमेंट फ़ी है ज़ीरो है, यूज़र फ़ी ज़ीरो है और लोक मित्र और ये जो if applicable ये भी ज़ीरो है। तो यहाँ पे आपको कोई चार्जेस नहीं लगेंगे। उसके बाद है pay the application fees, download receipt. उसके बाद आपको क्या करना है, अगर आप पहली बार इस वेबसाइट पे विजिट कर रहे हैं, पहली बार आप इसमें लॉगिन करेंगे तो आपको साइन अप करना पड़ेगा पहले। और अगर आप ऑलरेडी कोई और सर्टिफिकेट के लिए यहाँ पे अप्लाई कर चुके हैं तो आपकी जो ऑलरेडी लॉगिन आईडी है वो यहाँ पे आपको लॉगिन टू अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पे हम बात करते हैं न्यू यूज़र के अकॉर्डिंग यहाँ पे साइन अप हमें करना है। तो साइन अप पे क्लिक करने के बाद आपके पास पोर्टल कुछ इस तरीके का खुलेगा। तो इस तरीके से खुलने के बाद आपको यहाँ पे बता दूँ, यहाँ पे आधार नंबर है, फैमिली आईडी है, अपलोड प्रोफाइल इमेज। तो आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, आपको सिर्फ वो डिटेल फिल करनी है जहाँ पे स्टार है। तो ये स्टार है, यहाँ पे स्टार है, तो मीन्स आपको जहाँ पे रेड कलर का स्टार नज़र आ रहा है वो मैंडेटरी है, आप उसको फिल करें, अदरवाइज आपको कुछ और फिल करने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसे ही आप जो है अपनी फुल डिटेल फिल कर देते हैं, उसके बाद आपको कैप्चा फिल करना है, ये कंपलसरी है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने एक स्क्रीन फ्लैश होगी जिस पे लिखा आएगा कि आपका जो यूज़र आईडी और पासवर्ड है वो आपको ईमेल आईडी और आपका आपने जो मोबाइल नंबर डाला था उस पर भेज दिया गया है। तो वहाँ से आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड लें और लॉगिन कर सकते हैं। तो जैसे दोस्तों आप जो है अपना जो यूज़र आईडी और पासवर्ड है यहाँ पे फिल करेंगे लॉगिन करने पे, तो लॉगिन पे जैसे आप क्लिक किया आपके पास ये पेज खुलेगा जिस पे आपको यूज़र आईडी डालना है, पासवर्ड डालना है, जो कि आपको मेल आईडी या फिर एसएमएस के थ्रू जो है आपको भेजा गया है। तो जैसे ही आपको ये चीज़ यहाँ पे फिल करेंगे, आपको कैप्चा फिल करना है, सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आप जो है इसका जो होम पेज है फॉर्म फिल करने का, आप वहाँ पे विजिट करते हैं। तो जैसे दोस्तों अपनी आईडी आप फिल करते हैं, लॉगिन करते हैं, उसके बाद आप इस पेज पे विजिट करेंगे जहाँ पे आपको supporting documents not required, how to apply और वो सारी चीज़ें, क्लिक ऑन बीपी। तो यहाँ से हम, ये है एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन, न्यू एप्लीकेशन। तो इससे पहले कि हम एप्लीकेशन को करें, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन में जैसे ही आप यहाँ पे एप्लीकेशन जो है अपनी सबमिट कर देते हैं, उसके बाद आप यहाँ से अपना जो है चेक कर सकते हैं status, application status, serial number, application number, applicant name, application date, status, action. तो यहीं से आप जो है इसको डाउनलोड कर सकते हैं जैसे ही अप्रूव हो जाती है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे न्यू एप्लीकेशन की। तो यहाँ पे जैसे दोस्तों आप न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है बीपीएल सर्च पे क्लिक करेंगे तो बीपीएल बाय नेम करेंगे, या फिर आपको आधार कार्ड के साथ करना है, या फिर कि बाई फैमिली नंबर से आपने सेलेक्ट करना है, परिवार संख्या। तो यहाँ पे आप कोई भी जो है आप अपना नेम यहाँ पे एंटर करें, डेट ऑफ बर्थ मैंडेटरी नहीं है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करें, ब्लॉक सेलेक्ट करें, उसके बाद ग्राम पंचायत सेलेक्ट करें, क्योंकि हिंदी में हो सकता है आपके पास इनपुट हिंदी का ना हो, तो आप यहाँ पे सर्च करें बाई आधार, आधार नंबर यहाँ पे डालेंगे। जैसे आप यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे आपकी फुल डिटेल जो है आधार नंबर की वो यहाँ पे आ जाएगी, आपका नाम, तो वो जैसे ही सारी डिटेल आ जाती है आपको वहाँ पे उस नाम के आगे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद ये जो सारी डिटेल है यहाँ पे ये फिल हो जाएगी।
फिल हो जाने के बाद आपको यहाँ से ये सिलेक्ट करना होगा मोड ऑफ डिलीवरी, इसको online करना है या ऑफलाइन, तो इसको आप कर दीजिए online. और इसको जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपका जो फॉर्म है वो एप्लीकेशन है वो आपके पंचायत के सेक्रेटरी के पास पहुंच जाएगा। तो अब वहां से अप्रूव होना बाकी है। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे यहाँ पे है एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन, एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन में आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप वहाँ से सबमिट कर देते हैं, सबमिट करने के बाद जो एप्लीकेशन नंबर है वो यहाँ पे आ जाता है, एप्लीकेंट नेम है, एप्लीकेशन डेट है, status pending at panchayat secretary. तो एक्शन उसके बाद आपको यहाँ पे पता लग जाएगा कि आपका क्या होगा, मीन्स यहीं से स्टेटस का। तो आपको कुछ नहीं इसमें करना है, अपना आधार कार्ड उसमें डालिए। और यहाँ पे जब आप बीपीएल सर्च पे अपना आधार कार्ड डालेंगे, आधार कार्ड नंबर डालने के बाद आप सिलेक्ट कर देते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एप्लीकेंट्स इमेज ये मैंडेटरी है, तो इसके लिए आपको अपना इमेज जो आपकी फ़ोटो है वो यहाँ पे अपलोड करनी होगी, जिसका जो साइज़ है वन एम बी से लेस हो। तो यही बस इसमें फॉर्मेलिटी है, कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। अपना आधार कार्ड डालिए और अपना फ़ोटो डालिए, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली सारी जो फील्ड है वो फिलअप हो जाएगी। तो बाकी यहाँ पे मोड ऑफ डिलीवरी कर दीजिए, सबमिट कर दीजिए, आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।